नमस्कार दोस्तों दोस्तों स्वागत है एक और नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा SSC CPO के तहत जो है ना आप सेंट्रल आर्मेड पुलिस फोर्स और दिल्ली पुलिस में जो है ना सब इंस्पेक्टर पोस्ट पे डायरेक्ट बहाल होते हैं। इसका फॉर्म जो है ना वो आ चुका है, 4000 से ज्यादा पोस्ट है और इसमें जो है ना वही लोग फॉर्म भरते हैं जो लोग ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिए हैं। दोस्तों इस फॉर्म में जो है ना सबसे पहले आपको एसएससी ओटीआर यानी कि वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना है, उसके बाद पर्सनल डिटेल्स फिल करना है, एजुकेशन डिटेल्स फिल करना है, उसके बाद एडिशनल डिटेल्स में एक सर्विस मैन स्टेटस और एग्जाम रिक्वायरमेंट, उसके बाद जो है ना तीन नंबर में आप फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर वाले सेक्शन में आएंगे। तो इसको कैसे अपलोड करना है यही मैं आज बताऊंगा। दोस्तों फोटोग्राफ और सिग्नेचर अपलोड करने के बारे में बताया गया है कि फोटोग्राफ आपको अपलोड नहीं करना है, Live फोटो जो है ना आपको कैप्चर करना है। दोस्तों यहाँ पे बताया हुआ है कि जो आपका फोटोग्राफ होगा वो प्लेन बैकग्राउंड होना चाहिए। प्लेन बैकग्राउंड का अगर बात बोलें तो एक कलर का बैकग्राउंड होना चाहिए। अगर मान लीजिए कि आपके घर में एक कलर का बैकग्राउंड नहीं है तो आप अपने घर के दीवार पे जो है ना कोई एक कलर का चादर टांग सकते हैं जिससे प्लेन बैकग्राउंड आ सके। उसके बाद बोला गया है कि जो आपको है ना कैमरा के सामने देखना है और फोटो के चेहरे पे यानी कि आपके चेहरे पे जो है ना फ्रेश लाइट आना चाहिए, आपके चेहरे पे कोई भी मास्क नहीं होना चाहिए और उसके साथ बात करें तो कोई भी ग्लास यानी कि चश्मा नहीं होना चाहिए, आप पहचान में आ सके कि आप ही का फोटो है, उस तरह का आपको फोटो अपलोड करना है। उसके बाद जो है ना अपलोड नहीं करना है, Live फोटो कैप्चर करना है। यहाँ पे सिग्नेचर के बारे में बताया गया है। सिग्नेचर बोला गया है कि 10 से 20 के बी के बीच होना चाहिए, जेपीईजी या जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए। उसके बाद इमेज का डायमेंशन बोला गया है कि 4 सेंटीमीटर विड्थ होना चाहिए, 2 सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए। ब्लर सिग्नेचर अपलोड नहीं करना है, नहीं तो फॉर्म आपका रिजेक्ट कर दिया जाएगा। सिग्नेचर जो आपका होगा वो ब्लू और ब्लैक कलम से होगा और सादे कागज पे होगा, तभी आपका जो है ना वो एक्सेप्ट किया जाएगा। दोस्तों जैसा कि मैं आप लोगों को बताऊं, यहाँ पे अगर हम कैप्चर Live फोटो के ऊपर क्लिक करते हैं, आप देख सकते हैं मेरे दीवार पे भी जो है ना कोई अच्छा बैकग्राउंड नहीं था, जिसके चलते मैं अपने चेहरे के पीछे यानी कि शरीर के पीछे व्हाइट कलर का चादर टांगा हूं, जिससे जो है ना मेरा फ्रेश फोटो आ सके। आप देख सकते हैं जो है ना अब प्लेन बैकग्राउंड आ रहा होगा और एक ही कलर का व्हाइट कलर का बैकग्राउंड आ रहा होगा। तो इस तरह का भी बैकग्राउंड आप जो है ना अगर आपकी दीवार पे नहीं है तो आप चादर टांग के कर लीजिएगा और करने के बाद यहाँ पे कैप्चर फोटो के ऊपर क्लिक कीजिएगा। मान लीजिए कि अगर आपका एक बार में जो है ना Live फोटो में कैमरा ऑन नहीं हो रहा है तो आप यहाँ पे जो है ना ये आपको लकीर दिख रहा है, इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ से जो है ना आप कैमरा को ऑन कर लेंगे। अगर ऑन नहीं है तो, अगर ऑन है तो कोई बात नहीं, आपका फोटो आ जाएगा और आपको जो है ना इस तरह से आपको स-, मतलब सामने कैमरा के सामने आपको देखना है और तब जो है ना फोटो को क्लिक करना है। अब जैसे ही आप कैप्चर करेंगे ना तो यहाँ पे थोड़ा देर आपको लोडिंग के लिए बोलेगा।
अब जैसे ही आप लोड कर लेंगे तो देखिए अब बोल रहा है कि जो आपका फोटो है ना ये अप्रूव कर दिया गया है, यानी कि ये अपलोड करने के लायक है। अगर मान लीजिए कि अगर यहाँ पे रेड कलर से आ जाता है, अप्रूव नहीं किया जा रहा है, तो इसका मतलब है कि आपको अपलोड करने की जो है ना फिर से जरूरत है। यहाँ पे कैप्चर अगेन के ऊपर आपको क्लिक करना है। अगर अपलोड करने के लायक है तो आप यहाँ से सेव कर देंगे। अब जैसे मान लीजिए कि हम सेव कर दिए, सेव तो कर दिए, अब हमको सिग्नेचर अपलोड करना है। तो सिग्नेचर अपलोड करने से पहले आपको जो है ना सादा पेज यानी कि व्हाइट पेज जो ए फोर पेज होता है ना, जो आपको फोटोकॉपी की दुकान में आसानी से मिल जाएगा, उस पर सिग्नेचर कर लेना है। मोबाइल के कैमरा से फोटो क्लिक कर लेना है और सिग्नेचर जितना मतलब जगह मेनू आपको क्या करना है कि आपको उसको क्रॉप कर देना है। और क्रॉप करने के बाद गूगल ओपन करना है और गूगल पे आपको सर्च करना है I M A resizer. यहाँ पे लिखेंगे I M A resizer लिख के सर्च करेंगे। अब जैसे ही आप I M A resizer लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने आएगा I M A resizer dot com का एक वेबसाइट आएगा। इस तरह का वेबसाइट होगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपसे सबसे फ्रंट में ही बोलेगा कि रिसाइज इमेज इन सीएम यानी कि सेंटीमीटर, मिलीमीटर, इंच और पिक्सल में आप इस मतलब वेबसाइट से फोटो को रिसाइज कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे जो है ना देखेंगे तो अपलोड इमेज का सेक्शन है, यहाँ पे देखिएगा please upload an a image for editing के लिए। आप एडिटिंग के लिए जो है ना यहाँ पे इमेज अपलोड करके एडिट कीजिए। तो आप यहाँ पे सिलेक्ट फाइल के ऊपर क्लिक करेंगे। सिलेक्ट फाइल के ऊपर क्लिक करने के बाद वो सब इमेज आपका आएगा, यहाँ पे आपको दिखाएगा जिस इमेज को आप रिसाइज करना चाहते हैं या आप अपने जो है ना मोबाइल फोन में सेव रखे हैं। मान लीजिए कि अगर मुझे इस सिग्नेचर को रिसाइज करना है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने व्हाइट पेपर पे ब्लू कलम से सिग्नेचर करके उसके बाद फोटो क्लिक करके और यहाँ पे जो है ना सिग्नेचर इतना जगह में ही हम इसको क्या किए हैं, क्रॉप कर लिए हैं। अब मुझे यहाँ पे जो है ना विड्थ सेट करना है, विड्थ मुझे सेट करना है चार सेंटीमीटर, तो हम यहाँ पे चार डाल देंगे। हाइट सेट करना है मुझे दो सेंटीमीटर, तो हम यहाँ पे दो डाल देंगे। और यहाँ पे जो है ना हमको यूनिट है तो यूनिट में हमको सेंटीमीटर में बनाना है तो हम यहाँ से सेंटीमीटर सेलेक्ट कर लेंगे। फॉर्मेट हमको जेपीजी या जेपीईजी बनाना है तो यहाँ पे दोनों ऑप्शन है, आप जो चाहें वो सिलेक्ट कर लेंगे। ये करने के बाद आपको कुछ भी नहीं करना है और ऊपर में आप देखेंगे तो आपको बैक का ऑप्शन मिलेगा और नेक्स्ट डाउनलोड का, तो आप यहाँ पे नेक्स्ट डाउनलोड के ऊपर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट डाउनलोड करते ही ये आप देख सकते हैं सोलह दशमलव तीन के बी का जो है ना हमने सिग्नेचर बनाया है पांच मार्च 2024 को। तो अब हम क्या करेंगे कि S S C dot G O V dot in के पोर्टल पे आएंगे, अपलोड सिग्नेचर के ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम देखिए यहाँ पे डाउनलोड में आए, डाउनलोड में यहाँ पे हम I am resizer के उससे डाउनलोड किए हैं, जेपीजी फॉर्मेट में है। 5 मार्च 2024 को है, दस बज के पचास मिनट पे है, सत्रह के बी का है। हम इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद जो है ना आप देख सकते हैं मेरा सिग्नेचर भी अपलोड हो गया। अब जैसे मान लीजिए कि आपका सिग्नेचर अपलोड हो गया तो आपको यहाँ पे क्या है ना कि गो बैक का ऑप्शन दिख रहा है, सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन दिख रहा है, तो आप सेव एंड नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। सेव एंड नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करते ही जो है ना सक्सेस हो जाएगा। आप इसको ओके कर दीजिएगा। अब ओके करने के बाद जो है ना आपका पूरा फॉर्म का जो है ना प्रीव्यू खुलेगा। तो आप जो है ना यहाँ से देख लेंगे कि आपके फॉर्म के प्रीव्यू में जो भी डिटेल्स अगर आप चाहें अगर सुधार करना अभी, तो अभी आप सुधार कर सकते हैं। एक बार सबमिट कर लेंगे तो आप अपना फॉर्म को सुधार नहीं कर पाएंगे, इसलिए जो है ना आप लोग अभी देख लेंगे और देखने के बाद जो है ना सुधार कर लेंगे अगर सुधार करना हो तो। तो I hope आज की इस वीडियो में आपको पता चल गया
होगा कि S S C dot G O V dot in के द्वारा जो S S C C P O का फॉर्म निकाला गया है 2024 में, इस फॉर्म में आप लोग Live फोटो का किस तरह से इंस्ट्रक्शन फॉलो करके अपलोड करेंगे और जो सिग्नेचर अपलोड करना है 10 से 20 के बी में, उसका विड्थ 4 सेंटीमीटर और हाइट 2 सेंटीमीटर कैसे बनाएंगे। दोस्तों ये अगर आप, आपको अभी भी समस्या आ रहा है तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। लेकिन अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।